नमस्कार, आदाब, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। तालिबान के काबुल पर नियंत्रण के बाद अफगान नागरिकों के मानव अधिकारों को लेकर चिंताएँ बढ़ी। Meghalaya कर्फ्यू के बीच सीआरपीएफ की गाड़ी पर हमला, सीएम आवास पर पेट्रोल बम फेंके गए। प्रधानमंत्री ने स्वीकारा 80 फीसदी से ज़्यादा किसानों के पास दो हेक्टेयर से कम ज़मीन, तो फिर एमएसपी की लीगल गारंटी क्यों नहीं? और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में करीब तैंतीस हजार नए मामले, सात चार सौ सत्रह मरीजों की मौत। राष्ट्रपति अशरफ गानी के देश छोड़ने तथा तालिबान के अफ़ग़ानिस्तान की राजधानी काबुल में प्रवेश करने और रविवार 15 अगस्त को शहर के सभी प्रमुख राजनीतिक और प्रशासनिक केंद्रों पर कब्जा करने के बाद अफ़ग़ानिस्तान से अमेरिका की जल्दबाजी में वापसी की दुनिया भर में आलोचना तेज़ हो गई है। इस क्षेत्र की कई सरकारें और मानवाधिकार कार्यकर्ताओं, वैश्विक नेताओं ने देश में नागरिकों के खिलाफ हिंसा को लेकर अपनी चिंता व्यक्त की और तालिबान से संयम बरतने की अपील की। तालिबान ने 20 साल बाद फिर से अफ़ग़ानिस्तान पर कब्जा कर लिया है। आइए सुनते हैं इस पर वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का क्या कहना है।
भारत की निगाह से चिंतित करने वाली खबर यह है दोस्तों कि तालिबान ने अफ़ग़ानिस्तान पर संपूर्ण कब्जा कर लिया है। इस वक्त वो काबुल के प्रेसिडेंशियल पैलेस में है। ये वीडियो आप देख सकते हैं, इसके अंदर तालिबान के जो आतंकवादी हैं वो काबुल के प्रेसिडेंशियल पैलेस में नमाज अता कर रहे हैं। सबसे ज्यादा चिंतित करने वाली बात यह है कि अब सोचकर भी सिहरन पैदा होती है कि अफ़ग़ानिस्तान के बच्चों का क्या होगा, अफ़ग़ानिस्तान की औरतों का क्या होगा। आपके स्क्रीन पर इस खबर के मुताबिक भारत सरकार तालिबान के साथ गुप्त तरीके से बात कर रहा था, सीक्रेट टॉक्स कर रहा था पिछले काफी अरसे से। मैं ये समझना चाहता हूँ मोदी सरकार से कि तालिबान को लेकर, अफ़ग़ानिस्तान को लेकर आपका क्या प्लान है, क्योंकि भारत इस वक्त एक बहुत ही अजीबोगरीब स्थिति में है। चीन के साथ एलएसी में हमारा संघर्ष हुआ, हमारे 20 जवान शहीद हो गए, चीन के साथ हमारे रिश्ते खराब, पाकिस्तान के साथ वैसे ही एलओसी पर तनाव लगातार बना रहता है, उसके साथ हमारे रिश्ते खराब। अब ऊपर से अफ़ग़ानिस्तान में एक ऐसी सरकार आ गई है, तालिबान, जो कि भारत विरोधी है ही। और उसके दो सरल सबूत मैं आपको देना चाहूँगा आपकी स्क्रीन पर। दानिश सिद्दीकी, दानिश सिद्दीकी एक भारतीय पत्रकार था और तालिबान ने उसे बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। उनको इस बात की परवाह नहीं थी कि दानिश सिद्दीकी एक मुसलमान था, नहीं, दानिश सिद्दीकी एक भारतीय था, इसलिए तालिबान ने उसे बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। और यह तस्वीर याद है आपको, बहुत पुरानी तस्वीर, 1999 की, जब भारतीय विमान अपचालित हुआ था, हाईजैक हुआ था और इसे आतंकवादी कांधार ले गए थे। उस वक्त तालिबान का राज था अफ़ग़ानिस्तान के अंदर। तब वाजपेयी सरकार ने आतंकवादियों को छोड़ा था और फिर यहीं पर लेकर आए थे, यहीं पर लेकर आए थे उन आतंकवादियों को और वो आतंकवादी चले गए थे तालिबान की मदद से, क्योंकि तालिबान की उस वक्त सत्ता थी।
इसलिए फिर मैं सवाल पूछ रहा हूं, मोदी सरकार की दरअसल प्लानिंग है क्या तालिबान को लेकर? क्योंकि अब तक मोदी सरकार की जो भी रणनीति होती है उसके पीछे सिर्फ एक सोच होती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करिश्मा कैसे बढ़ाया जाए, उनके रुतबे को कैसे बढ़ाया जाए, देश भर में दुनिया भर में उनका डंका कैसे पीटा जाए। मगर आज हमारे सामने एक बहुत कठिन चुनौती है। ये तीन चुनौतियां जिसका मैं जिक्र कर चुका हूं, पाकिस्तान से संबंध खराब, चीन के साथ संबंध खराब और अब अफगानिस्तान के अंदर तालिबान। सोचकर भी सिहरन पैदा होती है दोस्तों, वहां के जो सेक्युलर लोग हैं, लोकतंत्र, लोकतंत्र में विश्वास करने वाले लोग हैं, वहां की जो औरतें हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, उनके साथ क्या करने वाले हैं ये तालिबानी आतंकवादी। मुझे चिंता इस बात की है दोस्तों कि कश्मीर के अंदर मोदी सरकार की नीति काफी हद तक कारगर साबित नहीं हो रही है और अगर तालिबान वहां पर जड़ें जमा लेगा और तालिबान अगर अपनी पुरानी फितरत पर काम कायम रहा, अपनी पुरानी हरकतों पर कायम रहा, तो इसका असर कश्मीर पर भी पड़ सकता है। कोई भी यह ना सोचे आज की तारीख में कि तालिबान आने से किसी को फायदा होने वाला है। जी नहीं। मैंने कल सोशल मीडिया पर देखा, कई ट्विटर हैंडल्स ये कह रहे थे कि भाई तालिबान को भी छह महीने का वक्त दीजिए। एक आतंकवादी के हाथ आप अपने जानो माल को सुरक्षित समझते हैं, आप उन्हें मौका देना चाहते हैं।
Meghalaya पुलिस ने सोमवार 16 अगस्त को मीडिया को बताया कि सीआरपीएफ कर्मियों को ले जा रहे एक वाहन पर कर्फ्यू के घंटों के दौरान शिलांग के मलवाई इलाके में प्रदर्शनकारियों ने हमला किया, जिसके बाद सुरक्षा बलों को हल्का बल प्रयोग करना पड़ा। रविवार 15 अगस्त की रात को ऊपरी शिलोंग के थर्ड माइल इलाके में Meghalaya के मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा के निजी आवास पर पेट्रोल बम से भी हमले हुए। रिपोर्ट्स के अनुसार ये हमले वाहन सवार हमलावरों द्वारा रात लगभग 10 बजे किए गए। राज्य पुलिस के अनुसार इस घटना में किसी को चोट नहीं आई है। पहली बोतल सीएम के घर के सामने फेंकी गई थी, जबकि दूसरी उनके बैकयार्ड में। ये घटना Meghalaya सरकार द्वारा पूर्वी खासी हिल्स ज़िले में रविवार रात आठ बजे से प्रभावी रूप से कर्फ्यू लगाने लगाए जाने के बाद हुई। ये कर्फ्यू तब लगा जब एचएनएलसी के पूर्व नेता Chesterfield Thangkhiew की हत्या के खिलाफ शिलोंग में हिंसक विरोध प्रदर्शन बढ़ने लगे थे। राज्य सरकार ने राज्य के चार जिलों में रविवार शाम छः बजे से अगले 48 घंटों के लिए मोबाइल इंटरनेट सेवाएँ भी बंद कर दी हैं। पिचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले से अपना भाषण देते हुए बड़े बारीक अंदाज में कहा कि भारत में 80 फ़ीसदी से ज़्यादा किसानों के पास दो हेक्टेयर से कम की ज़मीन है। दो हेक्टेयर से कम की ज़मीन पर रहने वाले 80 फ़ीसदी किसानों की बात करके प्रधानमंत्री ने किसान आंदोलन के बारे में कुछ भी नहीं कहा, जबकि हकीकत यह है कि नए कृषि कानून लागू होने पर यह 80 फ़ीसदी किसान भी बर्बादी के कगार पर खड़े मिलेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की रिपोर्ट कहती है कि साल 1960 में तकरीबन 60 फ़ीसदी लोगों का ज़िंदगी का गुजारा खेती किसानी से हो जाता था। साल 2016 में यह आंकड़ा घटकर बयालीस फ़ीसदी हो गया है। और अभी सी एम आई आई यानी centre for monitoring Indian economy का कहना है कि कोरोना के बाद कृषि क्षेत्र पर रोज़गार की निर्भरता बढ़ी है। शहरों से मायूस लौटे लोग खेती में मजदूरी करके ही अपना जीवन जीने का जुगाड़ कर रहे हैं। हाल फ़िलहाल तकरीबन छियालीस फ़ीसदी आबादी अपना पेट पालने के लिए कृषि क्षेत्र पर निर्भर है। ऐसे में सवाल यह है कि जब प्रधानमंत्री स्वीकार कर रहे हैं कि भारत में 80 प्रतिशत किसानों के पास दो हेक्टेयर से कम की ज़मीन है तो वह उन किसानों के लिए एमएसपी की गारंटी पर बात क्यों नहीं करते? न्यूज़ क्लिक के अजय कुमार का यह पूरा लेख आप हमारी वेबसाइट पर भी पढ़ सकते हैं। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 16 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के बत्तीस हज़ार नौ सौ सैंतीस नए मामले दर्ज किए गए हैं और 417 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित पैंतीस हज़ार नौ सौ नौ मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तीन हज़ार तीन सौ नवासी मामले कम हुए हैं। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ बाईस लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ तेरह हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख इकतीस हज़ार चार सौ छः सौ बयालीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव चार आठ फ़ीसदी यानी तीन करोड़ चौदह लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ चौबीस मरीजों को ठीक किया गया जा चुका है। देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव एक नौ फ़ीसदी यानी तीन लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ सैंतालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक साढ़े चौवन करोड़ डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से साढ़े सत्रह लाख डोज बीते चौबीस घंटों में दी गई है। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।